बिहार के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav दिल्ली से पटना लौटे हैं और उनके बड़े भाई tej pratap yadav उनसे मुलाकात करने आए थे राबड़ी आवास दस सर्कुलर। और मुलाकात करने के बाद जब वो बाहर निकलते हैं और जब उनसे सवाल किया जाता है कि tejashwi yadav को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की बात चल रही है, चर्चा हो रही है, राजद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की दस तारीख को बैठक है, lalu prasad yadav की भी आने की बात है, तो उस पर क्या कुछ कह रहे हैं तेज प्रताप, सुन लेते हैं।
तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हो रही है तो उसमें तमाम लोग हैं, सब संगठन के लोग रहेंगे राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में।
जी जी। लालू जी भी पटना आएंगे?
अब तो हम तो कंफर्म नहीं बता सकते कि आएंगे कि नहीं आएंगे, लेकिन सुन तो रहे हैं कि आएंगे।
हाँ। हाँ, एक चीज और ब- कहा जा रहा है कि इस बार tejashwi yadav को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की तैयारी हो रही है, लेकिन tejashwi yadav इससे इनकार कर रहे हैं। कितना?
नहीं, हमारे पिताजी ऑलरेडी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं
जी।
और वो जिस तरीके से संगठन को चलाने का काम किया, बहुत अच्छे तरीके से संगठन को चलाने का काम किया शुरू से ही, तो राष्ट्रीय अध्यक्ष वही हैं, तो वही रहेंगे राष्ट्रीय अध्यक्ष।
जी।
सर, अ, जिस तरह से बिहार को विशेष राज्य दर्जा दिलाने की मांग लगातार उठ रही है, आज tejashwi yadav ने भी कहा है कि क्या अमेरिका के राष्ट्रपति आके देंगे, इसको आप किस रूप में देख रहे हैं सर?
क्या
लगातार सर मांग हो रही है बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए।
हाँ,
आम बद।
तो इसमें कोई नया बात नहीं, हम लोग तो शुरू से मांग किए हैं और जब आदरणीय हमारी माता जब मुख्यमंत्री थी तो उन्होंने भी मांग किया था विशेष राज्य का स्पेशल पैकेज मिलना चाहिए।
लेकिन लेकिन तेज प्रताप जी, जो बजट आया है, एक तरफ नीतीश कुमार जहां उसका स्वागत कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर जेडीयू के नेता कह रहे हैं कि बिहार को निराशा लगा है।
गाय गाय
तो एक ही जेडीयू में दो तरह की बातें,
उपेंद्र कुशवाहा कह रहे हैं निराशा लगा है।
तो निराशा लगा तो उपेंद्र कुशवाहा कहाँ नहीं आरजेडी में आ जाते हैं?
निराशा लगा है।
उपेंद्र कुशवाहा को आरजेडी में।
तो जैसा कि आपने सुना, सीधे तौर पे tej pratap yadav का कहना है कि राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalu prasad yadav हैं, पहले से हैं और आज भी हैं और आगे भी रहेंगे। वहीं उन्होंने कहा है कि संगठन को किस तरीके से चलाया जाता है वो lalu prasad yadav को बहुत अच्छे से आता है, बखूबी से आता है और वो पहले भी चलाते रहे हैं और आगे भी वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में बने रहेंगे। तो tejashwi yadav के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के सवाल पर tej pratap yadav ने सीधे शब्दों में कह दिया कि अगर राजद का कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष है तो वो सिर्फ और सिर्फ lalu prasad yadav है और वही रहेंगे। वहीं राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक को लेकर उन्होंने कहा कि सूचना हमें भी है कि आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष lalu prasad yadav पटना पहुंचने वाले हैं। हालांकि इस पे जो कंफर्मेशन है वो हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन आ, खबर हमें भी है कि वो पटना आएंगे। अब देखने वाली बात है कि जब राजद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होती है तो क्या उससे पहले lalu prasad yadav पटना पहुंचते हैं या नहीं? और वहीं जो बात चल रही है कि tejashwi yadav को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाना चाहिए, उस पर भी क्या मोहर लगता है कि नहीं? क्योंकि tejashwi yadav ने साफ शब्दों में कह दिया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेके मुझसे कोई भी सवाल ना करे। वहीं उन्होंने कहा है कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष lalu prasad yadav है। और tej pratap yadav ने भी ये कह दिया कि lalu prasad yadav ही राष्ट्रीय अध्यक्ष है और आगे भी बने रहेंगे। tejashwi yadav के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने पर उन्होंने सीधे शब्दों में कह दिया कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ lalu prasad yadav है। तो देखने वाली बात है कि जब lalu prasad yadav आते हैं तो क्या tejashwi yadav की ताजपोशी राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में होती है नहीं। जुड़े रहिएगा Live Bihar के साथ, इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देते रहेगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।